Hello friends, welcome back AAHIL TECH YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप paytm से tatkal train ticket book कर पाएंगे। यहां पे मैं आपको फुल प्रोसेस करके दिखाऊंगा कि कैसे आप जो है कि ट्रेन टिकट Tatkal paytm के द्वारा बुक कर पाए, क्योंकि paytm लगभग लोगों के पास है, तो आप लोग इजीली यहाँ से paytm से ही अपना tatkal train ticket book कर पाएंगे। ऑनलाइन प्रोसेस में आज के इस वीडियो में करके दिखाने वाला हूँ। सो गाइस, बिना वक्त कमाए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और चैनल पर नया सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए। चलिए फ्रेंड्स, बिना वक्त कमाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
इसके लिए फ्रेंड्स आपको paytm का एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको नीचे यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके आना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं टिकट बुकिंग का जो सेक्शन आपको इसमें देखने को मिलता है, इसमें ही आपको ट्रेन टिकट्स बुक करने का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। इसके ऊपर आपको सिंपल क्लिक करके आगे प्रोसीड करना है। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे आपको ऑफर फिलहाल जो चल रहा है zero percent payment gateway charge on train ticket booking का। फिलहाल अभी गेटवे चार्ज जो है, पेमेंट गेटवे चार्ज जीरो परसेंट यहाँ पे लग रहा है। आप इजीली यहाँ पे टिकट बुक कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको टिकट बुक करने का और बाद में जब टिकट बुक कर लेते हैं तो आप अपना पीएनआर भी यहाँ से चेक कर पाएंगे। और आप चाहें तो सफ़र के दौरान आप अपने ट्रेन में फ-, फूड को भी ऑर्डर कर पाएंगे। ट्रेन अपडेट्स भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। तो ये सारी ऑप्शन आपको और सारी सर्विसेज इसमें आपको देखने को मिलती है, ठीक है। ट्रेन टिकट बुक करने के लिए सिंपल आपको क्या करना है, यहाँ पे बुक टिकट्स वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है बाई स्टेशन और बाई ट्रेन। आप चाहें तो स्टेशन के द्वारा यहाँ पे आप ट्रेन को सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो केवल यहाँ पे ट्रेन का नंबर या नेम डाल के यहाँ पे और अपना जर्नी डेट डाल के यहाँ पे चेक अवेलेबिलिटी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पे स्टेशन का नाम डाल के अवेलेबिलिटी चेक करते हैं। यहाँ पे हम अपना सोर्स स्टेशन जहाँ से हमको जाना है, डेस्टिनेशन हमको जहाँ तक जाना है, ये दोनों ऑप्शन हमने यहाँ पे डाल दिया है। और यहाँ पे डेट भी हम सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे हम यहाँ पे कल का डेट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं और सर्च ट्रेन के ऊपर हम यहाँ पे सिंपल क्लिक कर देते हैं। तो उस रेट रूट में फ्रेंड्स जितने भी ट्रेनें होंगी यहाँ पे आपके सामने आ जाएंगी, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। यहाँ पे ये ट्रेन जो है इसमें Tatkal का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। देख रहे हैं यहाँ पे Tatkal ये लिख रहा है, यहाँ से आप tatkal ticket book इसमें कर पाएंगे। आप Tatkal वाले ऑप्शन पे जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं Tatkal का ऑप्शन मिलता है, या फिर अगर आपको वहाँ पे ऑप्शन ही नहीं दिखेगा तो आप इसके ऊपर भी कोई भी ट्रेन का है इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे चूज़ कोटा का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। इसमें से कोई भी आप चूज़ कर सकते हैं, जनरल, Tatkal, लेडीज़, ठीक है। तो यहाँ पर हमने Tatkal अभी फ़िलहाल इसका नोट अवेलेबल है, इसका Tatkal अभी है तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली आप क्या करेंगे, उस डेट में आपको यहाँ पे Tatkal मिल रहा है टिकट तो आप इसे बुक करेंगे।
ये ट्रेन जो है इसका नाम और नंबर आपको यहाँ मेंशन रहेगा, टाइमिंग यहाँ पे जितने बजे यहाँ से डिपार्ट करेगा, जितने बजे वहाँ अराइवल होगा, ये यहाँ पे आपको सोर्स डेस्टिनेशन यहाँ पे आपको दिखा देगा, अवेलेबिलिटी आपको यहाँ पे दिखा देगा कितना अवेलेबिलिटी है यहाँ पे, और चांसेस चांसेस क्या है अगर इसका जो बुकिंग करते हैं आप, तो अगर ये वेटिंग है तो फिर इसका कितना चांसेस है कि आपका ये कंफर्म होगा, ये भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। सिंपली यहाँ बुक का जो ऑप्शन है, हम बुक के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, आप, आप यहाँ पे अपना बोर्डिंग स्टेशन आप यहाँ पे देख लीजिए अच्छी तरह से, ठीक है। अब सिंपली आपको यहाँ पे ट्रेवलर इन्फॉर्मेशन डालना है। याद रहे फ्रेंड्स, जब आप सफ़र कर रहे हैं उस समय आपके पास government ID, Aadhaar card, PAN card होना चाहिए, क्योंकि इसकी ज़रूरत आपको पड़ सकती है, ठीक है। उसी के हिसाब से आपको यहाँ पे अपना पूरा डिटेल्स डालना है। अपना जेंडर यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए, फुल नेम अपना डाल दीजिए आधार कार्ड के हिसाब से, एज अपना यहाँ पे डाल दीजिए, ठीक है। इसके बाद आपका यहाँ पे नेशनलिटी पहले से यहाँ पे ऐड होगा और डन पे क्लिक कर दीजिए। इसके अलावा आपके साथ कोई बच्चा यहाँ पे अगर सफ़र कर रहा है तो एड चाइल्ड जीरो से फोर इयर्स तक आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। इस पे क्लिक करके आप उसको ऐड कर सकते हैं। अगर बच्चा पाँच साल से ज़्यादा है तो आप इसके ऊपर क्लिक करके उसका डिटेल्स यहाँ पे डाल के ऐड कर सकते हैं। एक ही बार आप लोग का टिकट यहाँ पे बुक हो जाएगा, ठीक है। नीचे आने के बाद आपका कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन paytm के द्वारा पहले ही यहाँ पे मौजूद रहेगा, आपका मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस जिस पे टिकट का डिटेल्स आपको भेजा जाएगा। इसके बाद गाइस आपको डेस्टिनेशन एड्रेस आपको यहाँ पे डालना है, एड्रेस लाइन और पिन कोड यहाँ पे आपको डेस्टिनेशन वाला डाल देना। इंपॉर्टेंट ट्रेवल एडवाइजरी यहाँ पे दिया हुआ है, कोविड के लेकर जो भी इंपॉर्टेंट ट्रेवल एडवाइजरी दिया हुआ है ये आप थोड़ा यहाँ से यहाँ रीड कर लीजिए, यहाँ पे जो बताया जा रहा है इसे आप इसको फॉलो कीजिए, ठीक है। और इसके बाद गाइस आपको क्या करना है, यहाँ पे प्रोसीड टू बुक के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स जब आप नेक्स्ट स्टेप आएंगे तो यहाँ पे आपको एक टाइमिंग दिया हुआ है, इतने टाइम के अंदर में आपको अपना पेमेंट कंप्लीट करना है, बुकिंग को कंप्लीट करना है। आपको यहाँ पे एक बार रिव्यू कर लेना है सारी डिटेल्स। आपका ट्रेन यहाँ पे है, train name, train number, quota कौन सा आपने सिलेक्ट किया है और अभी क्या सिचुएशन अभी चल रहा है, स्टेटस क्या है आपका सीट की अवेलेबिलिटी का, और यहाँ पे पूरा टाइमिंग दिया हुआ है ट्रेन का, सोर्स, डेस्टिनेशन सारा कुछ यहाँ पे आपको दिया हुआ है। इसके बाद ट्रेवल इन्फॉर्मेशन में आप देख सकते हैं जो आपने इन्फॉर्मेशन डाला है, जेंडर, नेम, ईयर्स, ये सारा आपको यहाँ पे दिया हुआ है। नीचे यहाँ पे दिया हुआ है कि आपका टिकट इस ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पे भेज दिया जाएगा और नीचे आपको यहाँ पे फेयर देखने को मिलता है, ठीक है। ये फेयर है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। व्यू फेयर ब्रेकअप पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे जो है कि देखने को मिल जाएगा पूरा आप फेयर यहाँ पे इजीली समझ पाएंगे कि कहाँ आपको कितना पैसा देना पड़ेगा। इसके बाद प्रोसीड टू पे के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको पेमेंट करना है, जो कि आपको यहाँ पे सामने लेकर आ आ गया है पेमेंट गेटवे पे। और यहाँ पे आप चाहें तो अपने paytm बैलेंस के द्वारा, paytm पोस्टपेड के द्वारा, debit card, credit card, net banking, UPI, सारे ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है। आप जिससे चाहें तो यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। हम यहाँ पे यूपीआई से पेमेंट करेंगे, अपना यूपीआई सेलेक्ट करेंगे और वहाँ पे अपना यूपीआई पिन डालेंगे और यहाँ से पैसा हम यहाँ पे दे देंगे। टिकट बुक हमारा कंप्लीट यहाँ पे हो जाएगा और तुरंत टिकट बुक यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर टिकट का पूरा डिटेल सेंड कर दिया जाता है, जिसे आप चाहें तो प्रिंट आउट करा सकते हैं या फिर आप चाहें तो मोबाइल में भी आप टीसी को दिखा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, आप सफ़र जो है कि ईजिली कर पाएंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप इजीली paytm के द्वारा tatkal train ticket book कर पाएंगे घर बैठे और कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी और सफ़र भी इजीली आप यहाँ पे कर पाएंगे। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करता आपको इन्फॉर्मेशन काफ़ी पसंद आएगा। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए। चलो से मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।